नमस्कार दोस्तों, Practice Wallah यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग railway group d 8 September 2022 third shift का ऑल सवाल हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। बिल्कुल दोस्तों आप सही सुने, 8 सितंबर 2022 third shift का ऑल सवाल हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा। तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से किस त्यौहार को विजयादशमी के नाम से भी जाना जाता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि किस त्यौहार को विजयादशमी के नाम से भी जाना जाता है। तो आपको दशहरा त्यौहार को विजयादशमी के नाम से भी जाना जाता है। किस त्यौहार को जाना जाता है? तो आपको दशहरा त्यौहार को। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना इंद्रधनुष के निर्माण में शामिल नहीं है। तो प्रकीर्णन घटना जो है आपको इंद्रधनुष के निर्माण में शामिल नहीं है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन, वर्ण विक्षेपण और अपवर्तन घटना जो है आपको इंद्रधनुष के निर्माण में शामिल हैं, जबकि प्रकीर्णन घटना जो है आपको इंद्रधनुष के निर्माण में शामिल नहीं है। तो ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प धमनियों की विशेषताओं का सही वर्णन करता है। तो मोटी भित्तियां कोई भी वल्लभ नहीं होता है, रक्त का प्रवाह उच्च दाब के तहत होता है, शरीर के विभिन्न भागों तक रक्त ले जाती है। यही ऑप्शन जो है आपको धमनियों की विशेषताओं का सही वर्णन करता है। तो ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रोपेन में सहसंयोजी बंधों की कुल संख्या डैश होती है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि प्रोपेन में सहसंयोजी बंधों की कुल संख्या कितनी होती है। तो आपको दस होती है। कितनी होती है दोस्तों? तो आपको दस होती है। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सिल्ली भवन शब्द इनमें से किस भौगोलिक घटक से संबंधित हैं? तो चट्टानों से संबंधित हैं। किससे संबंधित हैं? तो आपको चट्टानों से। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अधिक H प्लस आयन उत्पन्न करने वाले अम्ल डैश कहलाते हैं, जबकि कम H प्लस आयन उत्पन्न करने वाले अम्ल डैश कहलाते हैं। तो आपको अधिक H प्लस आयन उत्पन्न करने वाले अम्ल जो हैं आपको प्रबल अम्ल कहलाते हैं, जबकि कम H प्लस आयन उत्पन्न करने वाले अम्ल जो हैं आपको दुर्बल अम्ल कहलाते हैं। तो ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने उसके वक्रता केंद्र C से परे स्थित किसी बिंदु पर रखा गया है तो प्रतिबिंब डैश स्थित किसी बिंदु पर बनेगा और डैश होगा। तो प्रतिबिंब जो है F और C के बीच स्थित किसी बिंदु पर बनेगा और आपको छोटा होगा। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि तापन द्वारा की जाने वाली अपघटन अभिक्रिया क्या कहलाती है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि तापन द्वारा की जाने वाली अपघटन अभिक्रिया क्या कहलाती है। तो आपको ऊष्मीय अपघटन कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? तो आपको ऊष्मीय अपघटन कहलाती है। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सी भाषा संस्थान भारत में भाषा भारती सम्मान पुरस्कार प्रदान करता है? तो भारतीय भाषा संस्थान करता है। कौन करता है? तो भारतीय भाषा संस्थान। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पौधों में परिवहन की प्रक्रिया के लिए मुख्यतः विसरण उत्तरदायी होता है। हालांकि कुछ पदार्थों के परिवहन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कौन सा विकल्प एटीपी से प्राप्त ऊर्जा का उपयोग करके परिवहन किए गए पदार्थों को दर्शाता है? तो भोजन, अमीनो अम्ल और हार्मोन दर्शाता है। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान का संरक्षक कौन होता है? भारतीय संविधान का संरक्षक कौन होता है? तो आपको सर्वोच्च न्यायालय होता है। कौन होता है दोस्तों? तो आपको सर्वोच्च न्यायालय। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसी वस्तु को एक अवतल लेंस के मुख्य अक्ष पर अनंत और उसके प्रकाशीय केंद्र ओ के बीच स्थित किसी बिंदु पर रखा गया है तो इसका निर्मित प्रतिबिंब डैश होगा। तो इसका निर्मित प्रतिबिंब जो है आपको आभासी और छोटा होगा। कैसा होगा दोस्तों? तो आपको आभासी और छोटा होगा। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ब्लीचिंग पाउडर इनमें से कौन सा गुणधर्म प्रदर्शित नहीं करता है? तो अपचायक गुणधर्म प्रदर्शित नहीं करता है। ब्लीचिंग पाउडर जो है आपको अपचायक गुणधर्म प्रदर्शित नहीं करता है। तो ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा ईसाई धर्म के संस्थापक का जन्म स्थान है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा ईसाई धर्म के संस्थापक का जन्म स्थान है। तो आपको बेथलहम है। कौन है? तो आपको बेथलहम। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सी धातु प्राकृतिक में सर्वाधिक धात्विक है? तो आपको सीजियम है। कौन है दोस्तों? तो आपको सीजियम है। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मनुष्यों में समानतः प्रकुचन और अनुशीतलन दाब कितना होता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि मनुष्यों में समानतः प्रकुचन और अनुशीतलन दाब कितना होता है। तो आपको मनुष्यों में प्रकुचन दाब जो है आपको 120 एम एम पर एच जी होता है और अनुशीतलन दाब जो है 80 एम एम पर एच जी होता है। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 60 वाट का एक उपकरण 12 वोल्ट की बैटरी के साथ संयोजित है, उपकरण में प्रवाहित धारा डैश होगी। तो उपकरण में प्रवाहित धारा डैश होगी तो आपको P बराबर होता है V into आई। तो I का मान हम लोगों को निकालना है, यानी कि धारा का मान निकालना है, तो P बाटा हो जाएगा वोल्टेज। तो P का मान कितना है 60 वाट और वोल्टेज कितना दिया है तो 12 वोल्ट दिया है, तो 12 पच्चे आपको 60 हो जाएगा, तो 5 एम्पियर आपको धारा प्रवाहित होगी। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान में चौवालीसवें संविधान संशोधन के परिणाम स्वरूप डैश हैं। तो आपको संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया है। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान में चौवालीसवें संविधान संशोधन के परिणाम स्वरूप संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से हटा दिया गया है। तो ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सी गैस सभी प्रकार के वायवीय जीवन रूपों के लिए आवश्यक है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सी गैस सभी प्रकार के वायवीय जीवन रूपों के लिए आवश्यक हैं। तो ऑक्सीजन गैस है। कौन सी गैस है दोस्तों? तो ऑक्सीजन गैस। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सा पुष्प के नर जनन अंग का घटक नहीं है। इनमें से कौन सा पुष्प के नर जनन अंग का घटक नहीं है? तो वर्तिका नहीं है। कौन नहीं है? तो आपको वर्तिका नहीं है। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जीन डैश की गतिविधि के माध्यम से लक्षणों को नियंत्रित करते हैं। तो जीन जो हैं हार्मोनों की गतिविधि के माध्यम से लक्षणों को नियंत्रित करते हैं। तो ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या विद्युत चुंबक की चुंबकीय शक्ति को प्रभावित नहीं करेगा? तो आपको कुंडली के स्थापन की दिशा नहीं करेगा। कौन नहीं करेगा? तो कुंडली के स्थापन की दिशा नहीं करेगा। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अल्केन के इनमें से समजातीय श्रेणी सदस्य का गलनांक अधिकतम होता है, किसका होता है? तो सी फोर एच टेन यानी कि ब्यूटेन का होता है। किसका होता है दोस्तों? तो सी फोर एच टेन यानी कि ब्यूटेन का होता है। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।